Hello everyone, welcome to Food Physiology with Dhwani. आज की हमारी रेसिपी है alootamarkisabzi और साथ में गर्मा गर्म पूरियाँ। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले एक कुकर में थोड़ा सा पानी लेकर आलू को स्टीम कर ले। जब तक आलू पक रहे हैं, हम पूरी के लिए आटा गूंद लेते हैं। उसके लिए दो कप गेहूं का आटा ले, चुटकी भर नमक और चुटकी भर जीरा पाउडर डालें। एक बड़ा चम्मच तेल ऐड करें और पानी डालकर एक अच्छा सा डो तैयार कर लें। रोटी से थोड़ा सा हार्ड डो तैयार करें और उसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने दें। किसी कपड़े से या बर्तन से उसे ढक दें। अब सब्ज़ी के लिए दो मीडियम साइज़ टमाटर ले, उसे वॉश कर लीजिए। अब उसे रफली चॉप कर ले। अगर टमाटर छोटी साइज़ के हैं तो तीन ले लीजिए। अब एक नॉनस्टिक पैन में दो बड़े चम्मच तेल गरम कर ले। उसमें जीरा डालें, लगभग आधा चम्मच, और साथ में एक तेज पत्ता उसे भी तोड़कर डालें। अब उसमें सारे टमाटर को ऐड कर ले और उसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही पकने दें। अब उसमें one tablespoon ginger garlic paste add करें, साथ में सूखे मसाले भी। One teaspoon red chilli powder, half teaspoon हल्दी, one teaspoon coriander powder, one teaspoon जीरा पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालकर सभी मसाले को टमाटर के साथ अच्छे से भून लीजिए और थोड़ी देर ढक दीजिए ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब कुकर में से आलू को निकाल लें और उसका छिलका उतार कर छोटे-छोटे टुकड़े कर लीजिए। आप चाहें तो आलू के टुकड़े ना करके सभी आलू को मैश करके भी यूज़ कर सकते हैं। अब टमाटर की ग्रेवी में सारे चॉप्ड आलू को ऐड कर लेंगे और सारे आलू को टमाटर के साथ अच्छे से मिला लीजिए। आलू को थोड़ा सा मैश कर ले ताकि ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाए। अब उसमें लगभग हाफ ग्लास जितना पानी ऐड करें और उसे धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए पकने दीजिए। अब आलू और टमाटर की सब्ज़ी को थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगाकर पकाइए जब तक कि ग्रेवी थोड़ी थिक नहीं हो जाती। अब आप देख सकते हैं ग्रेवी थोड़ी थिक हो चुकी है। सब्ज़ी हमारी तैयार है। ऊपर से थोड़ा सा बारीक कटा धनिया ऐड करेंगे।
अब पूरी के डो को ऊपर से थोड़ा सा Oil डालकर अच्छे से मसल लीजिए। आप चाहे तो तेल की जगह घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आटे को अच्छे से मसल लीजिए ताकि जब हम पूरियाँ बेलें तो उसमें क्रैक ना आए। अब डो को अच्छे से मसलने के बाद उसके छोटे-छोटे गोले बना लें। अब थोड़े से Oil की हेल्प से छोटी-छोटी यानी मीडियम साइज़ की पूरियाँ बेल लें। पूरियाँ बेलने के लिए आप Oil की मदद लें। अगर आप आटा यूज़ करेंगे तो पूरियाँ जब फ्राई करेंगे तो आपका तेल काला पड़ जाएगा। सारी पूरियाँ ऐसे ही तैयार कर लें। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कर लें और गैस की फ्लेम को मीडियम से हाई ही रखें और सारी पूरियों को तल लें। एक साथ बहुत सारी पूरियाँ ना डालें, वरना आपकी पूरियाँ फूलेगी नहीं। आपकी कढ़ाई के साइज़ की अकॉर्डिंग हुई पूरियाँ डालें। आप अगर कम क्वांटिटी में पूरियाँ तलोगे तो उसे ज़्यादा जगह मिलती है फूलने की, तो आपकी सारी पूरियाँ अच्छे से फूलेगी। पूरियाँ दोनों तरफ से हल्के से गोल्डन कलर की हो जाए तब तक फ्राई करें। alootamarkisabzi और गर्मा गर्म पूरियाँ तैयार है खाने के लिए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.